नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। शुरू करते हैं 30 सितंबर 2022 दिन शुक्रवार का पंचांग। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रतिदिन पंचांग की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं 30 सितंबर का पंचांग। दिनांक है 30 सितंबर 2022, दिन है शुक्रवार, शक संवत 1944, विक्रम संवत दो हजार उन्यासी, कलयुग का वर्ष है 5123, माह है अश्विन, दृक ऋतु है शरद और दृकायन है दक्षिणायन। सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर तेरह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम के छह बजकर आठ मिनट पर। चंद्रोदय होगा सुबह दस बजकर अट्ठाईस मिनट पर और चंद्रास्त होगा रात के नौ बजकर सात मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह चार बजकर सैंतीस मिनट से पाँच बजकर पच्चीस मिनट तक। प्रातः संध्या का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर एक मिनट से छह बजकर तेरह मिनट तक। गोधूली मुहूर्त का समय रहेगा शाम के पाँच बजकर सत्तावन मिनट से छह बजकर इक्कीस मिनट तक। साय संध्या का समय रहेगा शाम के छह बजकर आठ मिनट से सात बजकर इक्कीस मिनट तक। निशीता मुहूर्त का समय रहेगा रात के ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। पक्ष है शुक्ल, तिथि है पंचमी, जो रात के दस बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद षष्ठी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र अनुराधा जो एक अक्टूबर की सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। योग है प्रीति, जो रात के दस बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद आयुष्मान योग आरंभ हो जाएगा। प्रथम करण है बव, जो सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा और द्वितीय करण बालव रात के दस बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। चंद्रमा रहेंगे वृश्चिक राशि में, सूर्य रहेंगे कन्या राशि में, सूर्य नक्षत्र रहेगा हस्त। दिशा शूल है पश्चिम दिशा, इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा पर जाने से पहले घर से जौ खाकर निकले। राहु का वास रहेगा दक्षिण पूर्व कोण पर। नक्षत्र शूल है पूर्व में। एक अक्टूबर की सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट से पूर्ण रात्रि तक। शिव का वास रहेगा कैलाश पर रात के दस बजकर चौंतीस मिनट तक, उसके बाद नंदी पर रहेगा। अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। अमृतकाल का समय रहेगा शाम के छह बजकर अट्ठारह मिनट से सात बजकर इक्यावन मिनट तक। विजय योग का समय रहेगा दोपहर दो बजकर दस मिनट से दो बजकर अट्ठावन मिनट तक। साथ ही शुभ योग बन रहे हैं, रवि योग बन रहा है एक अक्टूबर की सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट से छह बजकर चौदह मिनट तक और सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है सुबह छह बजकर तेरह मिनट से एक अक्टूबर की सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट तक। अशुभ मुहूर्त इस प्रकार रहेंगे। राहुकाल का समय रहेगा सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से बारह बजकर ग्यारह मिनट तक। गुलिक काल का समय रहेगा सुबह सात बजकर तैंतालीस मिनट से नौ बजकर बारह मिनट तक। यमगंड का समय रहेगा दोपहर तीन बजकर दस मिनट से चार बजकर उनतालीस मिनट तक। साथ ही गंडमूल योग बन रहा है एक अक्टूबर की सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट से छह बजकर चौदह मिनट तक। सितंबर को है उपांग ललिता व्रत। तो ये थी जानकारी 30 सितंबर के पंचांग की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।